अस्सलाम वालेकुम क्लास फोर्थ ईयर। आज आपका अप्लाइड केमिस्ट्री का थर्ड लेक्चर है और इसमें आपको याद होगा कि हम पढ़ रहे थे पेपर क्रोमेटोग्राफी के डिफरेंट स्टेप्स। उसमें हमने फोर स्टेप्स पढ़ लिए थे। आज हम फिफ्थ स्टेप पढ़ने लगे हैं जो है डेवलपमेंट। डेवलपमेंट हमने पहले भी जो शॉर्ट आंसर्स थे उनमें डेफिनेशन में किया था। डेवलपमेंट बेसिकली वो प्रोसीजर है जिसके थ्रू जो है वो हम रेजोल्यूशन करते हैं, अपने जो कंपोनेंट है उनको सैंपल को अलग अलग कर लेते हैं, ठीक है। इसमें जो पेपर क्रोमेटोग्राफी है इसके अंदर डिफरेंट मेथड्स जो हैं वो यूज़ किए जाते हैं। फोर मेथड्स जो हैं वो हम इस्तेमाल करते हैं। First one is ascending and second one is descending, third one is two dimensional and the last and the fourth is rotational or horizontal circular, you can say it. Today we will read ascending technique. Ascending, as you know, means from lower to higher. तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक क्रोमेटोग्राफिक टैंक लेंगे, उसमें जो हमारा मोबाइल फेज़ है वो नीचे से ऊपर की तरफ जो है वो फ्लो करके जाएगा, ठीक है। तो आज हमने पढ़नी है असेंडिंग टेक्निक। सबसे सिंपल है और नॉर्मली बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है अगर आपने कोई सिंपल से कंपोनेंट जो है वो सेपरेट आउट करने हैं। इसके लिए आपने करना क्या है, हमारे पास एक क्रोमेटोग्राफिक टैंक होता है, इसके अंदर जो है वो हमने मोबाइल फेस डाल लेनी है, ठीक है। ये जो थोड़े बड़े वाले मैं लगा रही हूँ कि मैं डिफरेंट कलर से लगा देती हूँ ताकि आप लोगों को समझ सही से आ जाए। ये जो मैं रेड से लगा रही हूँ ये आप समझ लीजिए कि हमारा सॉल्वेंट है या मोबाइल फेज़ है, ठीक है।
अब हमने वो जो पेपर तैयार किया था उसको क्या करना है, यहाँ पे इसके एक रॉड लगी होती है, ठीक है। इस रॉड के साथ हमने वो अपना पेपर जो है वो इसके अंदर डिप कर देना है, ठीक है। यहाँ से आप क्लिप कर सकते हैं किसी भी चीज़ से, कॉमन पिन से कर दीजिए, इनके साथ ही क्लैंप्स आते हैं उनके साथ भी कर सकते हैं। अब इसको डिप कैसे करना है इसके अंदर, आपको याद होगा लास्ट वाले टॉपिक में एक ऐसी स्ट्रिप बनवाई थी मैंने आ, और यहाँ पे एक लेड पेंसिल से निशान लगाते हैं हम और यहाँ एक सर्कल या क्रॉस लगाते हैं और इसके अंदर हमारा सैंपल मौजूद होता है, मतलब हमने अपना सैंपल इस जगह पे अप्लाई करना होता है। अब ये जो स्ट्रिप हमने लटकाई है इसके अंदर, ये यही स्ट्रिप है जो हमने लटकाई है। मैंने पहले भी बताया था कि ये रेक्टेंगल भी हो सकती हैं और स्ट्रिप्स की फॉर्म में भी हो सकती हैं। अब आपने क्या करना है, और एक और तरीका भी होता है कि हम इसका एक छोटा सा जो है वो सर्कल, मतलब इस तरह इसको रोल करके जो है वो उसके अंदर रख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब हमने ध्यान इस बात का रखना है जब यहाँ से क्लैंप करना है कि जो हमारी मोबाइल फेज़ है वो हमारी ये जो हमने लाइन लगाई थी लेड पेंसिल से इसके नीचे नीचे रहे, क्योंकि अगर इसे ऊपर चले जाएगी तो हमारा सैंपल फ्लो करने से पहले ही मोबाइल फेज़ के अंदर चला जाएगा, ठीक है। जबकि हमने क्या करना है, ये जो लाइन लगाई थी इसको इतना नीचे करना है, यानी ये इसकी जो, ये अब नहीं करना कि इसके जो बेस है, बॉटम है, उसके साथ टच कर दें या नीचे से फोल्ड हुआ हुआ पड़ा हो आपका। तो इसके लिए आपने करना ये है कि आपने ये जो लेड पेंसिल के साथ हमने लाइन लगाई थी इससे नीचे नीचे आपका मोबाइल फेस जो है वो इससे नीचे नीचे होना चाहिए, ठीक है। अब मोबाइल फेस क्या करेगी, मोबाइल फेस जो है वो यहाँ से पेपर के अंदर एब्जॉर्ब होगी और यहाँ से फ्लो करेगी। जब ये यहाँ से फ्लो करेगी तो आपके सैंपल को साथ लेके चलती जाएगी, ऊपर तक फ्लो करती जाएगी। अब हमें आमतौर पे हम क्रोमेटोग्राफिक टैंक जो है वो ग्लास के या प्लास्टिक के इस्तेमाल करते हैं। ऊपर से आपने जब इसको क्लैम्प कर देना है तो यहाँ पे इसका जो है वो कवर होता है, इसको कवर करके रख देना है, क्योंकि आपको याद होगा हमने सैंपल जो मोबाइल फेस पढ़ी थी उनमें हमने पढ़ा था कि हम ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स जो हैं वो इस्तेमाल करते हैं। तो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स जो हैं वो वोलेटाइल होते हैं, जल्दी से जो है वो एवापोरेट हो जाते हैं। प्रोसेस थोड़ा सा स्लो होता है क्योंकि ये जो फ्लो होता है ये फोर्स ऑफ ग्रेविटी के अगेंस्ट होता है। इसे शुरू में थोड़ा सा आपको तेज़ लगता है लेकिन उसके बाद ज़रा कम हो जाता है, तो प्रोसेस जो है ओवरऑल अगर देखा जाए तो स्लो ही होता है।
उसके बाद कुछ देर के बाद आप देखेंगे कि आपका सॉल्वेंट जो है, यानी मोबाइल फेज जो है, फ्लो करके यहाँ तक आ गई है। मतलब हम जो आपका पेपर होता है उसकी लंबाई जो है उसके आधे से ऊपर चली जाए या थ्री फोर्थ तक ट्रेवल कर जाए तो फिर हम उसको रिमूव कर लेते हैं इस पेपर को। अब क्या है कि जब आपने इस पेपर को रिमूव कर लिया, अगर तो कलर्ड हैं, आपका सैंपल जो था कंपोनेंट कलर्ड थे, तो आपको यहाँ पे ही नज़र आ जाएंगे। बिल्कुल वैसे ही जैसे आपको इंक, अगर हम तीन इंक्स जो हैं वो मिक्स करते हैं तो वो आपको नज़र आती हैं अलग अलग हुई हुई, उसी में ही नज़र आ जाती हैं। लेकिन अगर आपके जो सैंपल था वो कलरलेस था तो आप क्या करते हैं, तो फिर हम इसको इसमें से रिमूव कर लेते हैं, ड्राई करते हैं और उसके बाद इसके ऊपर लोकेटिंग रीएजेंट का जो है वो स्प्रे कर देते हैं। जो आपने अब फोर्थ ईयर में प्रैक्टिकल करना है उसमें आप कलरलेस सैंपल्स लेंगे और लोकेटिंग रीएजेंट का इस्तेमाल भी करेंगे और उसके बाद जो है वो हमने R F value find out करनी लेनी होती है। आर एफ वैल्यू आपको बताई थी कि डिस्टेंस होता है जो आपके स्पॉट ने ट्रैवल किया है और वो डिस्टेंस जो कि सॉल्वेंट ने यानी मोबाइल फेज ने ट्रैवल किया है, ठीक है। Distance travel by the spot और distance travel by the solvent. Spot क्या है, जो हमने क्रॉस का निशान लगाया था उधर जो है वहां पे, ठीक है। और डिस्टेंस सॉल्वेंट ट्रैवल क्या है, जो आपके मोबाइल फेस ट्रैवल करके यहाँ तक गई है। इसको मेजर कर लेते हैं। ये भी मैंने आपको उस टाइम बताया था बड़े अच्छे तरीके से कि कैसे इसको जो है वो हम सेपरेट आउट करते हैं।